हेलो स्टूडेंट्स, ये हिस्ट्री टेस्ट सीरीज का 13वां पार्ट है और 12वां पार्ट का हम आंसर करते हैं पहले। तो पहले सवाल का उत्तर है, पहले प्रश्न का उत्तर है कलिंग और दूसरे प्रश्न का उत्तर है उदयन। उदयन ने राजधानी पाटलिपुत्रा बनाया था। और तीसरे प्रश्न का उत्तर है अजातशत्रु मगध का सम्राट था। चौथे प्रश्न का उत्तर है अंगुत्तर निकाय, 16 महाजनपद का उल्लेख है। पांचवें प्रश्न का उत्तर है छठी सदी ईस्वी पूर्व। और सातवें प्रश्न का उत्तर है डेरियस। आठवें प्रश्न का उत्तर है घनानंद, नंदवंश का अंतिम सम्राट था। नौवें प्रश्न का उत्तर है वज्जी संघ, अजातशत्रु का सदैव वज्जी से लड़ाई होता था। और 10वें प्रश्न का उत्तर है अजातशत्रु, जो रथमूसल का इस्तेमाल करता था। तो चलिए पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है, ईसा पूर्व छठी सदी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य कौन था? और दूसरा प्रश्न, भारत में सिक्कों या मुद्रा का प्रचलन कब हुआ? तीसरा प्रश्न, सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर किस राजवंश का शासन था? चौथा प्रश्न, मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा के चिकित्सा के लिए भेजा था? पांचवा प्रश्न, काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया? छठा प्रश्न, मगध सम्राट की स्थापना किसने की?
सातवां प्रश्न, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया? और आप लोग प्रोग्रेस रिपोर्ट पर ख्याल रखें, प्रोग्रेस रिपोर्ट देखना है आपको। gk 1 से 105 तक मुकम्मल कर ले, मजबूत कर ले। करंट 1 से 50 वीडियो है उसको कर लें। अगर आप रजिस्टर पे लिख सकते हैं करंट को तो उसको लिख ले, उसके बाद याद करें, नहीं तो बार बार आप वीडियो देख करके आंसर ज़रूर करें आप कमेंट बॉक्स में, उसका आपको फ़ायदा होगा। छठा प्रश्न, किस मगध सम्राट के ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया था? अंग का विलय किसने किया था? और नौवां प्रश्न, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में कहां कहां गणतंत्रात्मक व्यवस्था थी? और 10वां प्रश्न, सेनिया अर्थात नियमित और स्थायी सेना रखने वाला किसे कहा जाता है? सेनिया की उपाधि किसे दी गई है, किसे कहा जाता है? तो बहरहाल ये रहा आपका, और नेक्स्ट वीडियो में 14वें वीडियो में हम इसका आंसर जानेंगे। और आप लोग प्रोग्रेस रिपोर्ट पर ख्याल रखें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखें, बार बार प्रैक्टिस करें। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.